गोल्ड को लेकर पिछले डेढ़ साल से काफी गहमा गहमी है। साल 2024 में गोल्ड ने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर नए हाइस को पाया। देश में भी सोने के भाव चौहत्तर हजार रुपए के आसपास घूम रहे हैं। हालांकि फिलहाल कीमतों में कुछ नरमी है, लेकिन ये नरमी बहुत ही शॉर्ट लिव्ड होती है और तुरंत हम देखते हैं कि सोना भागने लगता है। लोग सोना खरीदने की अभी तो हिम्मत नहीं जुटा पा रहे हैं, लेकिन इंटरेस्ट बहुत है कि क्या करें, खरीदें या ना खरीदें, और जैसे ही खरीदने की सोचते हैं रेट बढ़ जाता है। ऐसे में दो तीन सवाल सभी के मन में है। पहला सवाल, सोना इतना भाग क्यों रहा है, वजह क्या है? दूसरा, क्या आने वाले कुछ टाइम में रेट कम होंगे, यानी खरीदारी का मौका मिलेगा? और तीसरा, क्या सोना मौजूदा लेवल से ऊपर और जा सकता है, यानी और हम नए हाइस पर देखेंगे क्या सोने को? तो चलिए इन सवालों का जवाब देते हैं इस वीडियो में आगे। सबसे पहले, क्यों भाग रहा है सोना? सोने की कीमतों में तेजी के पीछे कुछ अहम वजह है और सबसे बड़ी और सबसे इंपॉर्टेंट वजह है भू राजनीतिक तनाव। इजरायल फिलिस्तीन युद्ध, इजरायल ईरान तनाव, रूस यूक्रेन युद्ध, चीन ताइवान, सभी जगह टेंशन है और इस टेंशन का फायदा सोने को मिलता है, क्योंकि सोना हो या चांदी, इन दोनों को सेफ हेवन माना जाता है। इसलिए जब भी वैश्विक स्तर पर किसी भी तरह का तनाव, उथल-पुथल या आर्थिक टेंशन होती है, सोने की डिमांड बढ़ती है और इस वजह से दाम बढ़ने लगते हैं। दूसरी वजह यह है कि कई देशों के केंद्रीय बैंकों ने जबरदस्त सोने की खरीदारी की है। कह सकते हैं कि दबाकर सोना खरीद रहे हैं। वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल के एक वरिष्ठ अधिकारी के हवाले से बिजनेस लाइन में छपी एक रिपोर्ट हमें बता रही है कि सोने की कीमतों में उछाल की एक वजह है कैलेंडर ईयर 2024 की पहली तिमाही, यानी केवल जनवरी, फरवरी, मार्च में केंद्रीय बैंकों की ओर से की गई Gold Buying. सोना खरीदारी में भारत, चीन और तुर्की सबसे आगे दिखे हैं। दुनिया के अलग-अलग सेंट्रल बैंकों ने इस दौरान 290 टन सोना खरीदा है, वो भी केवल तीन महीने में। रिपोर्ट के मुताबिक भारत के केंद्रीय बैंक यानी RBI ने कैलेंडर ईयर 2024 के इन पहले तीन महीने में 19 टन सोना खरीदा, जबकि 2023 में पूरे साल में RBI ने जो सोना खरीदा था वो था 16 टन। वहीं चीन ने अपने गोल्ड रिजर्व यानी सोने के भंडार में 27 टन सोना जोड़ा है और तुर्की ने 30 टन का इजाफा किया है। भारत, चीन और तुर्की ने मिलकर सिर्फ तीन महीने में छिहत्तर टन सोना खरीद लिया है। केंद्रीय बैंकों के लिए सोना एक स्टेबल एसेट की तरह काम करता है, जो वित्तीय संकट के दौरान अर्थव्यवस्थाओं को स्थिर बनाए रखने में मदद करता है। जब भी करेंसी या वैश्विक मार्केट में उतार चढ़ाव की स्थिति होती है तो सोने को आसानी से बेचा जा सकता है और यही वजह है कि इसकी डिमांड बढ़ती है। दरअसल जब कोई सेंट्रल बैंक सोना खरीदता है तो वो डिमांड और सप्लाई के आधार पर नहीं होता है, बल्कि उसका उद्देश्य होता है कि किसी भी कीमत पर अपने देश को मजबूत करना है और अगर कोई देश ये तय करता है कि उसे अपना स्वर्ण भंडार बढ़ाना है तो वो किसी भी कीमत पर सोना खरीदने के लिए तैयार रहते हैं।
केंद्रीय बैंक की ओर से सोने की खरीद जारी रहती है तो कीमतें आगे और मजबूत ही हो सकती हैं। वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल के रीजनल सीईओ सचिन जैन का कहना है कि सेंट्रल बैंक की ओर से की गई खरीदारी और मौजूदा भू राजनीतिक अनिश्चितताओं की वजह से Short Term में सोने की कीमतों में कमी आने की संभावना नहीं है, बल्कि अगर दुनिया में किसी तरह का तनाव या संकट आता है तो सोने की कीमतें बढ़ सकती हैं। एक्सपर्ट्स और रिपोर्ट्स के मुताबिक पिछले 9 साल में सोने की कीमतें करीब तीन गुनी हो गई हैं। साल 2015 में कीमतें चौबीस हजार सात सौ चालीस रुपए से शुरू हुई थी। इससे पिछले 9 साल की बात करें तो 2006 में कीमतें 8,250 रुपए से तीन गुनी हो गई थी। एक्सपर्ट्स मान रहे हैं कि यही ट्रेंड आगे भी जारी रहा तो अगले 7 से 12 साल के दौरान सोना 2 लाख रुपए प्रति 10 ग्राम पर पहुंच सकता है।